नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक तो बदायू में डबल मर्डर से जुड़ा मामला दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर कर दिया जावेद ने बरेली में सरेंडर किया है और अपनी सफाई में कहा है कि मैं निर्दोश हूँ जो भी किया साजित ने किया और हत्या के बाद वो डर गया था इसलिए दिल्ली भाग गया था और अब जावेद ने बरेली में सरेंडर कर दिया पुलिस को जावेद की तलाश थी दूसरे आरोपी जावेद ने सरेंडर किया है और बरेली उसने सरेंडर किया है बदायू में दो बच्चों की निर्मम हत्या करने के बाद आरोपी साज़िद जो भागा था पुलिस एंकाउंटर में मारा गया बताया जा रहा है कि जावेद भी उसके साथ था बाइक पर उसको बैठा कर लाया था और वो तभी से फरार था पुलिस उसकी तलाश कर रही थी जावेद ने सरेंडर किया है और अपनी सफाई में कहा है कि हत्या साजित ने की जो किया उसने किया मुझे इसके सूचना बाद में मिली और इसलिए मैं डर कर भाग गया कि तुम्हारे भाई ने ये काइंड कर दिया है नहीं मैं बात बता हूं सुनों तुम अभी जैसे कहने हैं कि मैं कुरंट बहां से आया वदाईन के लिए बहां पब्लिक बहुत थी मैं सीधा दिल्ली बाग गया मैं दिल्ली से सूधी बरे लिए कि मेरे पास रिकॉर्डिंग है काई लोगों की जहां सो मेरे पास होना है कि तुम्हारे भाई ने ये काइंड कर दिया है नहीं ऐसा है मैं एक बात बता हूं सुनो मेरे बात बात सुनो तुम अभी जैसे कहने है डिया रिखे इस दोरे हत्याकान का जो दूसरा अरूपी था जाविट अरूपी शाविट का भाई उसके विए अफ़तारी आज जनपती पुलिस के दौरा की गई है उसके दौरा पुलिस के दबाव और जो इस पर इनाम कराए गया था उसके दबाव में उसमें आज वरे तो पहली बार कैमरे पर बोला है आरोपी जावेद अपनी सफाई में उसने कहा कि मुझे हत्या की जानकारी नहीं थी जैसे ही पता चली मैं डर कर दिल्ली भागा सीध्याब आपको लिए चलते हैं हमारे सयोगी चितरंजन हमारे साथ जुड़ गए हैं चितरंजन जावेद जिसके तलाश पुलिस को थी उसने खुद ही बरेली जाकर सरेंडर कर दिया और उसका ये कहना है कि उसको हत्या की जानकारी नहीं थी बाद में जानकारी हुई और उसके बाद वो डर करके भाग गया पुलिस अभी तक जावेद की क्या भूमी का देख पाई है इस पूरे निशन्स हत्याकार में कि मेरे भाई ने दो बच्चों की मौत के घाट उतार दिया है उसके बाद मैं दिल्ली भाग गया था और मुझे भी एंकाउंटर का डर था मुझे भी पुलिस का डर था चुकि कानून का राज है इसी को लेका वो सैटेलाइट पहुचा बरेली के बारा धरी ताना चेतर में और उसने एक वीडियो उसका वाइरल होने लगा तब जाके बदाईयों कुलिस जागी और उसके बाद उस आरोपी को बारा धरी से ग्रफसारी हुई है और अभी बरेली की सिविल लाइन में उसको रखा गया है वहाँ बरेली की पुलिस जोसाज कर रही है बदाईयों की टीम वहाँ पहुचे हुई है और वहाँ से लाकर सीजियम कोर्ट में उसको पेस किया जाएगा और चौदहा दिल की रिमांट मांगी जाएगी और रिमांट के बाद पुलिस उसके कड़ी से कड़ी जोड़ने का ब्यास करेगी कि इस पूरे घर्ट में क्या आरूप था उसका वहीं आपको पता दे माने सीदे सीदे आरूप लगाया है इस पूरी हत्याकान में किसी ने साजिस रची है और उनके बच्चों की हत्या कराई है और उसमें हो सकता है कि किसी ने पैसा देके उनके बच्चों क के बाद अभी-अभी व्यान दिया है और उनका कहना है परजनों का कि उसका भी उसी तरीके से पुंस्ताज हो और पता चले परदा फास हो कि किस तरीके से उसने इस घटना को अंजाम दिया और आरोपी जावेद का भी अगर वो इतने दोशी है तो उसका भी एंकाउंटर होन चाहिए तो बिल्कुल यहां पर एक बड़ा आरोप बच्चों की माने लगाया है और वो ही आशंका जता रही है कि हो सकता है किसी ने बच्चों की हत्या जावेद और साजिद के माध्यम से करवाई हो मतलब यह मामरा सुपारी किलिंग जैसा भी हो सकता है यह मा का आरोप है और दूसी तरफ पुलिस अभी तक जानकारी दे रही है इस पूरे मामले में क्योंकि लगातार जावेद और साजिद के घरवाले कह रहे हैं कि जावेद को कोई जानकारी नहीं थी वो तो घर पर था शाम साथ बज़े तक वो घर पर था और उसके बाद वो वहां से भागा देखे इस मामले में SSP का ब्यान सामने आया है और SSP का कहना है कि जैसे ही ये वीडियो वाइरल होने लगा तब बदाईयों पुलिस को इस बात की जानकारी हुई कि ये जो बदाईयों में जो दो हत्याकान हुए थे उसमें जावेद का नाम है और ये वही जावेद है जो बदाईयों में नामजद्गी हुई है तो पुलिस ने इस बात की तहट की ताक तक पहुची और उसके बाद ये पता चला कि ये वही जावेद है अब बदाईयों पुलिस बरेली के लिए रवाना हो गई है और आधा पहुन गंटे में पहुचने के बाद अब आरोपी की ग्रफतारी होगी और उसके बाद मुस्ताच ली जाएगी बिल्कुल तो यहां से रवाना हो चुकी है पुलिस बदाईयों से बरेली के लिए और जावेद को वहीं से लाय जाएगा लेकिन जावेद के आपर आकर अपनी सफाई देता हुआ नजर आ रहा है पहचान पत्र पर दिखा रहा है और वो यह दावा कर रहा है कि कुछ फोन रिकॉर्डिंग्स भी उसके पास में है जिनके माध्यम से प्रूव हो सकता है कि उसको हत्या की जानकारी नहीं थी अपनी सफाई में क्या बाते कहीं है जावेद ने जावेद ने साफ साफ इस बात को कहा है कि मैं डर के मारे बदाइउं खोंड कर दिल्ली भाग गया था और मुझे खोंड से सूचना मिली कि मेरे भाई साजित दोनों बच्चों को मौझ के घाट कार दिया और उसको इस बात का एंकाउंटर का डर लगने लगा उसी बात आर जावेद की वही जावेद है तब 12 धरी पुलिस ने उसको सेटलार्ट से फकड़ा और ठाने ले गई और बदाइउं पुलिस को सूचना दी अब बदाइउं पुलिस को सूचना प्राप्त हो गई है देर रात का ये पूरा वीडियो है ये लगातार जब वाइरल होने लग तब बदाइउं पुलिस को इस बात की जानकारी मिली है वही बदाइउं की पुलिस की जावेद की मुस्ताज की जाएगी वहाँ कोट में ले जाया जाएगा और कोट में उससे रमांड मांगी जाएगी कि कम से कम 14 दिन की पुलिस उसको रमांड दे आप नज़र बनाए रखे जानकारी के लिए शुक्री आपका तो पुलिस जावेद की कस्टडी रिमान चाहेगी क्योंकि उसके बाद उसे पूछता चोगी और कई एहम खुलासे हो सकते हैं बदायू में दो मासूमों की बेरहमी से हत्या के मामले में दोनों मासूमों की पोस्ट मॉटम रिपोर्ट में चोगाने वाला खुलासा हुआ है आरोपी साजद ने आयूश और आहान पर 23 वार किये थे गला काटने के बाद सीने, पीट और हाथ पैर पर ताबर तोड़ वार किये आयूश के शरीर पर 14 जगा और अहान के शरीर पर 9 जगा घाव मिले हैं आरोपी साजद की भी पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आ गई है मुटबेड में आरोपी साजद के शरीर पर 3 गोलिया लगी है जला काटने के बाद हाथ पैर पीट सीने सभी जगा उसने ताबर तोड़ दोनों बच्चों के शरीर पर वार किये थे आयूश के शरीर पर 14 जगा घाव मिले हैं